दोस्तों मैं अनीश एक बार फिर से आपसे स्वागत करता हूं आज की इस नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिरकार आप Lpnt wallet कैसे बना सकते हो 2022 के अंदर, और जो अभी रिसेंटली न्यू इंटरफेस आया है उसमें हम Lpnt wallet कैसे क्रिएट कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको एक एक चीज़ बताऊंगा, तो आप वीडियो को एंड तक देखना और आप वीडियो को स्किप करके मत देखना दोस्तों, क्योंकि हर एक इसका स्टेप इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आप वीडियो को एंड तक देखना। तो दोस्तों शुरू करते हैं हम आज की इस नई वीडियो को। तो दोस्तों देखिए, आपको यहाँ पर Lpnt wallet create करने के लिए दो एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट होगी। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर जाना है और वहाँ पर Lpnt wallet सर्च करना है। तो आपको सर्च करने के बाद इसको इंस्टॉल कर लेना है। सबसे पहले तो आपको Lpnt wallet को इंस्टॉल करना है अपने मोबाइल फ़ोन में। और दूसरी चीज़ दोस्तों, आपको यहाँ पर ऑथेंटिकेशन के नाम से एक एप्लीकेशन होगी, आपको इस एप्लीकेशन को भी अपने मोबाइल में डाउनलोड करना है। तो अभी मैं आपको यहाँ पर दूसरी एप्लीकेशन भी दिखा देता हूँ कि वो दूसरी एप्लीकेशन आखिरकार कौन सी है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए दूसरी एप्लीकेशन गूगल ऑथेंटिकेटर है, आपको इसको भी अपने मोबाइल फ़ोन में डाउनलोड करना है। तो अभी मैं आपको नेक्स्ट इसका स्टेप बताता हूँ कि आखिरकार आपको नेक्स्ट स्टेप कौन सा करना है। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले आपको यहाँ पर दोनों एप्लीकेशन को अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको जो सबसे पहले यहाँ पर स्टेप आता है वो आता है आपको Lpnt wallet अपने मोबाइल फ़ोन में ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर I already have existing Lpnt wallet का एक ऑप्शन मिलेगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर साइन इन टू कंटिन्यू का आपको यहाँ पर एक इंटरफेस शो करेगा। अब आपको यहाँ पर क्या डालना है वो देख लीजिए। सबसे पहले ऑप्शन में आपको ईमेल आईडी फिल करनी है। ईमेल आईडी फिल करने के बाद आपको यहाँ पर पासवर्ड फिल करना है। अब आपको ईमेल आईडी और पासवर्ड कौन सा फिल करना है वो भी मैं आपको भी बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, जिस टाइम आपने Lpnt में अपना अकाउंट क्रिएट किया था तो उस टाइम आपने वहाँ पर जो भी रजिस्टर्ड मेल आईडी दी थी और जो भी आपने पासवर्ड क्रिएट किया था तो same to same ID password आपको यहाँ पर फिल करना है। फिल करने के बाद साइन इन करना है। जैसे ही आप यहाँ पर साइन इन करते हैं तो आपकी जो रजिस्टर्ड मेल आईडी होगी उसके ऊपर एक ओटीपी जाएगा। जब तक आप इस ओटीपी को कॉपी करके यहाँ पर Lpnt wallet में फिल नहीं करोगे तब तक आप नेक्स्ट स्टेप पे नहीं पहुंच पाओगे। तो यहाँ पर आपको कॉपी करना है यहाँ पर ये कोड को और यहाँ पर सबमिट कर देना है। यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप आता है आपका वो ये आता है। अब जैसे ही आपकी स्क्रीन के ऊपर ये आएगा तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इसका स्क्रीनशॉट लेना है। जैसे ही आप इसका स्क्रीनशॉट लोगे तो आपको इसको क्या करना है, या तो गूगल फोटोज़ में या फिर गूगल ड्राइव में आपको जाके इसको सेव करना है। अब इसको सेव क्यों करना है इसकी भी मैं आपको इंपॉर्टेंस अभी बता देता हूँ। दोस्तों जो अभी आप Lpnt wallet create कर रहे हो ये उसकी एक तरह से चाबी है। अगर मान के चलिए अगर आपका ये स्क्रीनशॉट गुम हो जाता है आपसे, तो आप अगर किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन में Lpnt wallet को ओपन करना चाहोगे तो आप चाहकर भी कभी भी अपने Lpnt wallet को ओपन नहीं कर पाओगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों, अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो क्रिप्टो मार्केट में तो आपको इसकी सिक्योरिटी का भी ध्यान रखना है जो आप अपना अकाउंट क्रिएट कर रहे हो। तो आपको सबसे पहले इसका स्क्रीनशॉट लेना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको यहाँ पर जो दूसरा स्टेप आता है, आपको यहाँ पर आपको एक बॉक्स है येलो कलर का, उसमें आपको tap here to copy setup key का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कॉपी करना है। अब आपको यहाँ पर एक कोड कॉपी होगा, वो कोड कैसा है वो भी मैं आपको भी बता देता हूँ। तो दोस्तों देखिए, आपको यहाँ पर अपने व्हाट्सएप पे कुछ इस तरह से इसको भेज देना है, जिससे कि आपका जो क्यूआर कोड है वो यहाँ पर सिक्योर रह सके। दूसरी चीज़ दोस्तों देखिए, यहाँ पर मैंने अपने व्हाट्सएप पर एक ये कोड भेजा हुआ है, मैंने इसको हाइड किया हुआ है फॉर प्राइवेसी। तो आपको क्या करना है, ये कोड आपकी स्क्रीन, आपकी क्लिपबोर्ड पर कॉपी हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस कोड को भी अपने किसी व्हाट्सएप पर या फिर किसी ड्राइव में आपको इसको सेव करके रख लेना है। मान के चलिए दोस्तों, अगर आपसे क्यूआर कोड गुम हो जाता है तो आप इस सेटअप की का यूज़ करके अपने अकाउंट का एक्सेस दोबारा आप ले सकते हो। तो दोस्तों जैसे ही आप इसका स्क्रीनशॉट लेते हैं और यहाँ पर कॉपी सेटअप की को भी आप सिक्योर कर लेते हैं, तो आपका जो नेक्स्ट स्टेप आता है वो आता है आपको यहाँ पर एंटर सिक्स डिजिट कोड का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। जब तक आप यहाँ पर सिक्स डिजिट कोड फिल नहीं करोगे तो आपका यहाँ पर वॉलेट है वो क्रिएट नहीं होगा। अब आपको यहाँ पर ये सिक्स डिजिट कोड कहाँ से मिलेगा वो भी मैं आपको भी बता देता हूँ। तो दोस्तों देखिए, मैंने आपको दो एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए बोला था, एक तो Lpnt wallet और सेकंड मैंने बोला था आपको गूगल ऑथेंटिकेटर। तो अभी आपको क्या करना है, नेक्स्ट गूगल ऑथेंटिकेशन एप्लीकेशन को करना है अपने मोबाइल में ओपन। दोस्तों अब जो आप सेकंड एप्लीकेशन को ओपन करोगे गूगल ऑथेंटिकेटर को, तो आपको यहाँ पर ये इंटरफेस शो करेगा, एक प्लस का आइकन मिलेगा आपको। तो जैसे ही आप वहाँ पर प्लस के आइकन पर क्लिक करते हो तो दो ऑप्शन मिलेंगे यहाँ पर आपको, स्कैन है क्यूआर कोड का और एंटर है सेटअप की का। तो अभी मैं यहाँ पर एंटर है सेटअप की के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद सबसे पहले ऑप्शन में आपको नाम डालना है, जिस भी नाम से आपने अकाउंट क्रिएट किया होगा। सेकंड ऑप्शन में आपको सेटअप की फिल करनी है। सेटअप की कौन सी फिल करनी है दोस्तों, जब आपने बार कोड का स्क्रीनशॉट लिया था तो उसी के नीचे आपको एक ऑप्शन मिला था कॉपी सेटअप की का। तो कॉपी सेटअप की पर आपने जैसे क्लिक किया होगा तो आपकी जो क्लिपबोर्ड होगा वहां पर आपको 16 डिजिट का एक कोड मिल जाएगा। तो उस कोड को आपको यहाँ पर फिल करना है कुछ इस तरह से। जैसे ही आप यहाँ पर फिल करते हैं तो आपको यहाँ पर ऐड का ऑप्शन मिलेगा। तो जैसे ही आप यहाँ पर ऐड करते हैं तो यहाँ पर देखिए ममता के नाम से एक सिक्स डिजिट कोड क्रिएट हो चुका है। तो दोस्तों ये जो कोड होगा ये आपका हर 30 सेकंड में चेंज ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो आपको 30 सेकंड पूरी होने से पहले इसको कॉपी करना है और Lpnt wallet में जाके इसको कॉपी कर देना है। तो आपको वहाँ से एक कॉपी करना है, कोड को कॉपी करने के बाद आपको इस ऑप्शन में फिल करना है। फिल करने के बाद आपको इसको कंटिन्यू करना है। दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर कंटिन्यू करते हैं तो आपका यहाँ पर Lpnt wallet successful create हो चुका है। अब आपको यहाँ पर कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद आपको यहाँ पर एक 4 डिजिट का एक पिन क्रिएट करना है आपके वॉलेट की सिक्योरिटी के लिए। दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर अपना Lpnt wallet क्रिएट करते हैं तो आपका जो इंटरफेस शो करेगा वो यहाँ पर कुछ इस तरह से शो करेगा। तो आपको दोस्तों मैंने इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ आपको बारीकी से बताई है। दोस्तों आशा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक करना और एक कमेंट करना मत भूलना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है, ज़रूर बताना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।